ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस जोईट एंड यो वाचिंग रसल चैटर्स पर उनकी पुरी लिस्ट में आपको बताने वाला हूं तो जादा मैं बखवास करूंगा नहीं मैं आपको सीधा पॉइंट पर लेकर चलता हूं जहां पर हमें पता लग रहा है कि हूस्टन बही जगा यहां पर इस साल होने वाली है रॉयल रंबल तो ऐसे मैं एक स्पेक्टेट है कि वो हमें एक सर्प्राइज एंटरेंट के तौर पर देखने को मिल सकते हैं आपको पता भी होगा अगर आप लोग एक्टिव चैटर रहें काफी टाइम पहले में आपको बताया था कि हॉन्स्वागल के भी रॉयल रंबल में उतरने को लेकर काफी जाता रूमर से तो फिर देखते हैं कि क्या कल हॉन्स्वागल हमें अपिर होते हुए दिखा रेते हैं और गाइस मैं आपको यह बता दूँ कि अब बात यह सामने आ रही है कि एज अपने रिटर्न के लिए रॉयल रंबल शो पर नहीं आएंगे बलकि वो सिर्फ बैक्स्टेज ही होंगे और वो सपोर्ट करने आएंगे बैथ फीनिक्स को जो की उतरने वाली है विमेंस रॉयल कि जो इंस्टेग्राम की ओपर एज ने अपनी लोकेशन अपडेट करी है वो रॉयल रंबल की जगह से काफी दूर है बट गाइस इसमें आपको जाता चिंदा करने की बात नहीं है क्योंकि अगर डबल डबल को एज को रिटन करवाना है रॉयल रंबल के अंदर तो वो ब को इनवाइट किया है रॉयल रंबल पेपर व्यू के लिए इसलिए नहीं कि वो रिंग में कंपीट करें बल्कि इसलिए ताकि वो अटेंडेंस में मौजूद हों अपने बाकी के सूपरस्टार्स को सपोर्ट करने के लिए और वही बात है जैसे मैं आपको वीडियो के चांसेज हैं अगली स्टोरी के तरह बढ़ते हैं और गाइस यह जुड़ी है एक और मैंस्ट्रालमर मैच के सर्प्राइज को लेकर और यह सूपरस्टार कोई और नहीं बल्कि दबैस्ट इन दवर्ड सीम पंग नहीं शेयन मिक्मैन गाइस मैं आपको यह बता दो कि शेयन यह बैस्ति हैं तो यह तो वहंगे डिबल डॉबली बैक्स्टेश के काम के लिए या फिर हो सकता है कि वह में रॉयल रम्बल में मैंस्ट्राइज के अंदर भी देखने को मिल सकते हैं अब क्योंकि इस सारे नाम बताया जा रहा हूं लेकिन जो सर्प्राइज सूपरस्टा जिसको अलबर्टो डैल्रियों ने जीता था तो अगर डॉबल डॉबली को कहीं से भी ऐसा लगता है कि उनके पास सर्प्राइज करने के लिए काफ़ सारे अलिमेंट्स हैं लेकिन जो स्पोर्ट से काफी कम बाकि हैं तो चांस है थोड़ा बहुत की डॉबल डॉबली इस म मैच को 40 मैन रॉअलर मैच में मेंस को बदल सकती है व्हेस को यह सरी जारे हैं लेकिन यह बाते सिर्फ इसले मेझे सामने चाहिए अगली स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं और गाइस यह जुड़ी है एक ऐसे नाम से जो की शायद कंफर्म ही हो चुका है कि यह हमें रॉयल रमर में अपनी अपने जरूर करतावा दिखाए देगा और गाइस यह काफी बड़ा नाम है फॉर्मर डबल डबल डबली की उपर और गाइस हो यह रहा है कि डेड़ डबल डबली जब भी अपना कोई ऐसा बड़ा शो तयार करते तो वह इसकी पहले से एंट्रेंस और ग्राफिक कैसा होगा उसकी पहले टेस्टिंग करती है पायरोज वगर एक टेस्टिंग होती है तो वहीं आपर टेस्टिंग चलिए और अगर स्क्रिंग के ओपर MVP का नाम लिखा हुआ है तो गाइस ऐसे में टेस्टिंग के बाद भी MVP नहीं आते थे बहुत यह सर्प्राइस करने वाली बात होगी और ऐसे में लग रहा है कि कंफर्म की MVP की जरूर कोई अपेरेंस होने वाली है Royal Rumble के अंदर क्या वो 30 स्टोरी की तरह बढ़ते हो और गाइस यह जूड़ी है फिन बैलर से और फिन बैलर लगाता टीज करते जा रहे हैं कि वो Royal Rumble में अपेरेंस करने वाले हैं जब यह वाली फोटो एंदरादे ने US Championship के साथ जलीना वेगा के साथ पोस्ट करी तो गाइस इस पर कॉमेंट किया है Spanish में फिन बैलर ने जिसका मतलब है See You Tomorrow और Tomorrow मतलब Royal Rumble तो यहां पर फिर से फिन बैलर ने टीज कर दिया कि वो Royal Rumble में हमें देखने को मिल सकते हैं और फिर से यहां पर होई बात है कि उनका भी चांस है कि वो 30 men Royal Rumble मैच के अंदर होंगे और वैसे भी मैं आपको चैनल के नाम बता ही देता हूं जो कि हमें इस रॉयल रंबल मैच के अंदर देखने को मिलेंगे और उनकी पूरी लिस्ट आप लोग देख सकते हैं इसे मापके स्क्रिंग के ओपर यहां पर वो नाम है डेकोटा काई का कैली कैली का दियांका बलेयर टोनी स्टों टीगन नॉक्स ब हैं उन सबको टेस्ट किया जा रहा था स्टेडियम के अंदर और वैसे वही सेम बात है जैसे एंवीपी वाला सीन है कि अगर डबलोबली इन चीजों के टेस्टिंग कर रही है तो इसका मतलब की इनकी अपीरेंस जरूर होगी रॉयल रंबल के अंदर और एक ही तरीका इनक को मिलेगा केंग कॉर्बन और रोमन रेंस की बीच और यहां बर पहले एक्सपेक्ट यह था कि डबलोबली पॉसिबली रॉयल रंबल में इनकी जो रैवलरी हो पूरी तरीके से निप्टा देगी और उसके बाद डबलोबली रोमन रेंस को एक फ्रेस स्टार्ट देने वा के फॉल्स काउंट एनिवेर मैच के अंदर कुछ ऐसा एंगल देखने को मिले जो कि रोमन रेंस और किंग कॉर्मन की स्टोरान को आगे बढ़ाएगा और हो सकता है यहां पर हमें एक एलिमेंट एड करते वे दिखाया दें उसो और किंग कॉर्मन की बात करें तो वहां से क्योंकि वही बात है के लिए काफी मुश्किल होगा कि सौधी अरेवे के लिए कुछ डिफरेंट रोमन रेंस के लिए प्लान करना और फिर रसल मीना के लिए भी तो ऐसे में आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो कि कुछ ना कुछ सो कसर भागी रहेगी रोल रंबल पे-पर करती है और कितनी बड़ी नाइट होने वाली है जब वो उतरेंगे 30 मैन रोल रंबल मैच और फॉल्स काउंट एंवे मैच के अंदर अब इससे पहले कि आप लोग इस वीडियो को छोड़ो प्लीज लाइक जरू कर देना काफे सारी अपडेट सी आपके लिए इस वीडियो कर दो